Hey everyone, welcome back to my YouTube family. कैसे हैं आप सब लोग आए तो होपफुली आप बहुत ही बढ़िया रहेंगे। तो आज की वीडियो में आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ तो मेरा Monthly Grocery में कैसे ऑर्गेनाइज़ करके रखती हूँ और आपको हेल्पफुल भी टिप भी दूँगी कैसे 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 करना है करके। तो कैसे कैसे बहुत ही करती हूँ मैं तो तो कैसे मैं सेटअप करके रखती हूँ और यहाँ मैं शेयर करने वाली हूँ आपसे एक यम्मी सा हेल्दीएस्ट का ब्रेकफास्ट गाइस, तो जो कि मैं बना रही हूँ यहाँ ये ये भाजी को हम लोग बोलते हैं दंड की भाजी करके। तो दंड की भाजी को मैंने अच्छे से ले लिया और जो उसका जो बड़ा बड़ा जो दंड रहता है उसको मैंने रिमूव कर लिया। उसके बाद देखिए आप लोगों को यहाँ पानी में कुछ इस तरह से आपको धोना होगा। पानी अच्छे से फिल कर दीजिएगा, थोड़ी देर उसको रख दीजिएगा और अच्छे से उठाइएगा, लाइक ऊपर से उठाइएगा। जब आपका जो भी मिट्टी वगैरह रहती है वो नीचे में समा जाती है तो आपको ईजिली आप कर सकते हैं। देखिए आपको यही प्रोसेस लगभग दो तीन बार करना है, जब जाके आपकी भाजी पूरी मिट्टी वगैरह क्लीन हो जाएगी भाजी में से। तो वही हेल्थ के लिए अच्छा रहता है। भाजी को कभी भी आप अच्छे से धोइएगा, मिनिमम तीन बार धोइएगा। तो हम हेल्थी सा घर में क्यों बनाते हैं खाना, बाहर का क्यों नहीं खाते हैं? क्योंकि घर में बना हुआ बहुत ही हेल्थी होता है और हम अच्छे से क्लीन करके अच्छे से धो धो के पकाते हैं तो अच्छा सा हेल्दी भी होता है। बाहर हमें पता नहीं कैसे लोग क्लीन करते हैं, क्या करते हैं, कैसे करते हैं करके गाइस। तो इसलिए हमेशा घर का खाइए, खुश रहिए और हेल्दी रहिए करके ये वीडियो मैं स्टार्ट करूँगी। तो यहाँ देख सकते हैं आप, तो मैंने पूरा भाजी को हमने ले लिया है। उसके बाद मैंने भाजी में डाला है। भाजी में आप एक रात पहले ही लोबे और चना सब कुछ भिगो के रखना है। भिगो के रख के हमें इसमें ऐड करना है। मैं चना और लोबे भूल गई, इसलिए मैंने मैंने भिगा हुआ था ग्रीन मूंग को मैंने भिगा दिया था रात को ही। और उसके साथ हम लोग बोलते हैं बल्लर के दाने करके, बल्लर बोलते हैं हम लोग। तो आपको मैं वीडियो में दिखाती हूँ, वो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ। तो बहुत ही हेल्दी रहेगा, वो भी भरपूर प्रोटीन में है, बहुत ही अच्छा रहेगा। आप इसको ब्रेकफास्ट के लिए बना सकते हैं और इसमें जो भी पानी है उसका आप सालन बना सकते हैं, लाइक भाजी का चार करके बोलते हैं हम लोग। तो कुछ इस तरह से मैं बना रही थी। यहाँ मैं भाजी का चार नहीं बना रही थी, चार तो मेरे हस्बैंड नहीं खाते, तो मैं इसीलिए रख <clears throat> सिर्फ भाजी बना रही थी। पानी वगैरह को मैं आफ्टरनून मेरे लिए बना लूँगी चार वगैरह करके। देखिए भाजी को मैंने अच्छे से काट रही हूँ, अच्छे से काट के एक कुकर में मैं चढ़ा दूँगी। कुकर में डाल के जो भी देखे यहाँ पे मेरे जो सब कुछ मैंने दाने वगैरह रखा था उसको भी मैंने अच्छे से धो के मैंने कुकर में डाल दिया है। आपको थोड़ा बहुत ही पानी डालना है। पानी डाल के आप क्या कर सकते हैं, कुकर में दो सीटी को लगाइएगा, काफ़ी रहेगा।
यहाँ पे हमारे कुकर में दो सीटी आ गई है। उसके बाद मैं क्या कर रही हूँ, पानी सब कुछ सेपरेट कर रही हूँ। सेपरेट करके मैंने एक ऑनियन लिया है, पैन वगैरह मैंने रख दिया है। पैन में अभी मैं डालूँगी तेल। आपको लेना पड़ेगा थोड़ा सा कोकोनट, थोड़ा सा गार्लिक और एक रेड मिर्ची लेना पड़ेगा। तो उसको आप ग्राइंड कर लीजिएगा। ग्राइंड करके पैन में मैंने लिया थोड़ा ऑयल, थोड़ा ऑयल को थोड़ा सा अच्छे से गर्म होने दीजिएगा और थोड़ा सा ऑनियन डालिएगा। ऑनियन को हमें रेड ब्राउन नहीं करना है, थोड़ा ही पकाना है। थोड़ा पकने के बाद ऑनियन को हम इसमें ऐड करने वाले हैं अभी चिली पाउडर और सॉल्ट ऐड करेंगे, बस उतना ही इसमें ऐड करना है। दूसरा मसाला वगैरह मैं ऐड नहीं करती हूँ गाइस इसमें। तो बहुत ही अच्छा है ये हेल्थ के लिए, बहुत ही भाजी और उसका पानी का जो हम सालन बनाते हैं वो भी बहुत ही अच्छा है। और वेजिटेबल्स कितने हेल्दी हैं हम सबको पता है, उसमें से प्रोटीन डालते हैं हम लोग, चना वगैरह सब कुछ भी इसमें डाल के पकाते हैं, तो बहुत ही भरपूर प्रोटीन का ब्रेकफास्ट भी हो जाता है। तो मैंने ब्रेकफास्ट में बनाया था डोसा और मैंने आलू का पलिया बनाया था बच्चों के लिए, स्कूल में वही दे दिया। तो मुझे मॉर्निंग ये बनाने के लिए थोड़ा लेट होता है, तो बच्चे जाने के बाद मैं ये बना रही थी गाइस। तो ये भी बना के रख दिया, तो बच्चे आने के बाद वो बच्चे खा लेंगे ये वाला। तो कुछ इस तरह से हमारा ब्रेकफास्ट है। आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा गाइस। तो और मैं यहाँ मेरा ब्रेकफास्ट जो है रेडी हो गया है। मैंने इसको भाजी को बना के रख दिया। और साइड में मैं बना रही हूँ, अभी मैं डोसा के लिए बना रही हूँ क्योंकि बहुत ही लेट हो रहा है। मैं अभी तो मेरा ब्रेकफास्ट कर लूँगी, टेन ओ क्लॉक बज गए गाइस। तो ब्रेकफास्ट करके मुझे Grocery वगैरह सब कुछ भी सेटअप करना है, तो इसीलिए मैं जल्दी जल्दी अभी जाके मेरा डोसा मैं डाल रही हूँ गाइस। डोसा डाल रही थी, उतने में हस्बैंड ने भी, हस्बैंड का भी हो गया, रेडी हो गए वो भी, तो वो भी आ गए। तो मैंने जल्दी हम दोनों के लिए जल्दी जल्दी ब्रेकफास्ट बना रही थी। यहाँ यहाँ मैंने डोसा के लिए मैंने ना, मैं कभी भी अलग रखती हूँ, जो भी बैटर रहता है डोसे का वो अच्छे से पीस के जितना हो जितना हमें यूज़ है उस उतने में ही मैं सॉल्ट मिलाती हूँ। ऐसा सभी लोग करते होंगे शायद, हाँ सभी लोग तो करते होंगे। तो उसके बाद मैंने यहाँ से यम्मी सा डोसा बना दिया। डोसा के साथ मैंने जो पल्याम बनाया था, आलू का पलिया बना दिया। तो ये रहा हमारा ब्रेकफास्ट गाइस। तो कैसा लगा आप लोगों को बताइएगा। तो भाजी भी बना दिया। सब कुछ बनाने में थोड़ा बहुत ही मेहनत होती है, लेकिन मेहनत के साथ हमारी हेल्थ अच्छी रहती है। तो इसी से भी मैं बना देती हूँ, क्योंकि भाजी वगैरह नाइट में बनाऊँगी तो कोई भी नहीं खाएगा और दिन भर भी रहेगा तो दिन भर बच्चे भी खा सकते हैं करके। आप यहाँ देखिएगा, ये कंटेनर मैंने मंगवाया था और इसको मैंने अच्छे से धो के रख दिया। अभी जो मैंने dmart से राशन वगैरह ला के रखी थी ना, तो वो मैं अभी फील कर रही हूँ, क्योंकि अब्राम को भी फीवर था, मैंने ऐसे ही रख दिया था, क्योंकि मुझे आप लोगों को, सभी लोगों को मुझे ऑर्गेनाइज कैसे मैं करती हूँ करके वो भी दिखा रहा था और मुझे कंटेनर भी नहीं आए थे।
ऑलरेडी मेरे पास ऐसे ही कंटेनर है, राउंड शेप का है। मुझे ये स्क्वायर वाला शेप बहुत ही पसंद आया, अभी नया निकला है। तो जो भी नया नया चीज़ आती है जो दिल को बहुत भाती है ना, तो इस तरह से मुझे जो नई चीज़ें मुझे बहुत ही अच्छा लगा, तो इसलिए मैंने ये कंटेनर लिया है। इनकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है गाइस ये कंटेनर की। तो मैंने इसको अच्छे से धो के इनको मैं अच्छे से अभी स्वाइप कर रही हूँ, तो इनको करके अभी देखिए मेरा जो भी मैंने Monthly Grocery सब कुछ लाया था मैं इसमें फिल करने वाली हूँ, क्योंकि ग्लास के कंटेनर बहुत ही अच्छे रहते हैं प्लास्टिक से कंपेयर करेंगे तो। ग्लास तो हमें साले साल भी आएंगे और अच्छे भी रहेंगे, क्वालिटी वगैरह भी अच्छी है। और हाँ, मैं सोचती हूँ हम क्यों कमाते हैं ना, हम क्यों कमाते हैं, ओनली एक ही रीज़न मेरे पास रहेगा, हमारी खुशी के लिए, हमारी हेल्थ के लिए हम कमाते हैं, राइट। तो हमारा सब कुछ भी हमने ड्रीम पूरा कर दिया हो तो हमें आ, मैं वही सोचती हूँ, जो भी हमारे पास पैसा वगैरह है, मैंने तो बहुत अभी थोड़ा कंट्रोल करूँगी करके थी ऑनलाइन शॉपिंग से, तो फिर मैंने ये देखा मुझे बहुत ही पसंद आया, तो मैंने फिर से ये भी ले लिया। तो मैं सोचती हूँ हमारी खुशी जिसमें है हमें वही करना है। तो पैसा क्या करेंगे रखे, तो पैसा तो बहुत इंपॉर्टेंट है, सेविंग्स करना है, लेकिन सेविंग के साथ जो भी आपका मन करता है, जो भी आपका दिल करता है लेने के लिए, मैं बहुत ही मेरा घर के प्रति मैं बहुत ही <clears throat> कॉन्शियस हूँ, तो मुझे ये सब कुछ चीज़ें बहुत ही पसंद आती है, तो मैंने ये ले लिया गाइस। उसके बाद मैंने पूरा Grocery को मैं डाल रही हूँ। आप लोगों को ये मेरे कंटेनर कैसे लगे प्लीज़ आप लोग मुझे बताइएगा। और ना ज़िंदगी और ज़िंदगी में रखा ही क्या है गाइस, जो भी आपका खुशी हो आप वो हासिल कर सकते हो, तो डेफिनेटली गो गाइस, तो आपकी खुशी आप हासिल कर लीजिएगा। तो मैं अभी वही सोचती हूँ, हमारी हेल्थ हमें बहुत ही प्रायोरिटी रखती हूँ, और हमारे हेल्थ भी अच्छे रहे, हमारे वेल्थ भी अच्छे रहे। हाँ, सेटल तो पहले होना है, उसके बाद ही सब कुछ, लेकिन हम हमारे हेल्थ का तो ख्याल रख सकते हैं। देखिए गाइस, अभी कुछ ना कुछ किसी को भी ना हो पाए, कुछ सडन से कुछ हो गया, कुछ हो गया तो हॉस्पिटल में स्कैनिंग करो, एक्सरा करो, ऐसे वैसे करके कितना हमारा पैसा पाँच छः हज़ार रुपये खर्च हो जाता है। ऐसे ही वही पैसा हम लोग हमारी हेल्थ के लिए लगा सकते हैं ना, हमारी हेल्थ के लिए हम अच्छे से चीज़ खरीद के हम अच्छे से खा सकते हैं, और हमारे हेल्थ के लिए हम और एक आवर दो आवर एक्स्ट्रा हम वॉक कर सकते हैं, हमारे हेल्थ के बारे में हम सोच सकते हैं, सब कुछ भी ऐसा कुछ हम लोग कर सकते हैं गाइस। तो मैं यही सोचती हूँ, मेरा मानना यही है, बाकी कुछ भी हो नसीब का बात है, और उसके बाद अल्लाह जो चाहता है वही होता है हेल्थ के साथ भी, लेकिन हम जो कोशिश करेंगे वो जारी रखना है, हमें अच्छा सा खाना है, अच्छा सा पीना है। कुछ हॉस्पिटल में हो जाएगा तो हम दे देंगे, डॉक्टर बोलेगा तो एक्सरे करो दो हज़ार रुपये होगा तो दे देंगे ना। तो इसलिए मैं सोचती हूँ उससे पहले सभी लोग अच्छे रहे, उससे पहले जितना हो सके हम अपना हेल्थ का ध्यान रखना ज़रूरी है गाइस। मैंने ये सब्जा भिंडी थोड़ा ही था तो मैंने थोड़ा सब्जा भिंडी में इसमें ये कंटेनर में डाल रही हूँ। बाकी राउंड वाला तो मेरा पहले का ही था। मैंने ये वाला राउंड वाला डब्बा लेके चा हाँ कंटेनर लेके चार पाँच साल हाँ पाँच साल हो रहे हैं, लेकिन मैंने अभी तक इसको अच्छे से संभाल के रखी हूँ कंटेनर को।
ग्लास की मैं कभी भी नहीं तोड़ती हूँ, कभी भी नहीं, मैं बहुत ही केयरफुल से रखती हूँ ग्लास को वगैरह। मुझे अच्छे से हैंडल करना भी आता है, मुझे बहुत ही पसंद भी आता है। तो देखिएगा इस इस तरह से मैं मेरा Grocery वगैरह को मैं जमा रही थी यहाँ। तो आप लोगों को कैसा लग रहा है मुझे प्लीज़ बताइएगा। देखिए कुछ एक्स्ट्रा वगैरह हो तो मैं कैसे रखती हूँ मैं वो भी दिखा रही हूँ आपको। जो जो भी था मैंने इस कंटेनर में मैंने फिल कर दिया है गाइस। तो ऐसे ही साथ साथ में मैं बना रही थी, ऐसे ऐसे जैसे जैसे मेरा बॉक्स वगैरह फिल हो रहे थे कंटेनर्स को मैं रख रही थी गाइस। तो यहाँ मैंने उड़द की दाल बोलते हैं इसको, तो उड़द बेले को थोड़ा मैं ज़्यादा ही लाई हूँ क्योंकि ये मैं थोड़ा ज़्यादा यूज़ करती हूँ इडली वगैरह के लिए इसको। हाँ, उड़द बेड़े बोलते हैं हम लोग। तो जो भी बचा रहता है मैं और एक बॉक्स में, यहाँ जो बॉक्स है उसमें डाल के रखती हूँ। तो तो कुछ इस तरह से मैं मेरा Grocery ऑर्गेनाइज़ कर रही हूँ। और ये रही हरी मूंग। हरी मूंग हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही बहुत ही बेनिफिशियल है। तो हरी मूंग को आप अच्छे से सोक करके आप सैलेड वगैरह में डाल के भी खा सकते हैं। और आपको हरी मूंग की खिचड़ी, हाँ खिचड़ी में भी आप यूज़ कर सकते हैं। मिक्सड दाल वगैरह बच्चों के लिए तो हमेशा यूज़ कर सकते हैं। मल्टीग्रेन दाल वगैरह मैं बनाती हूँ, मल्टीग्रेन डोसा भी बनाती हूँ, इसीलिए मैं थोड़ा थोड़ा ज़्यादा ही लेके आती हूँ दाल वगैरह। हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा रहता है करके। और सबसे मेरा फेवरेट कॉर्नर बन गया ये वाला गाइस। तो आपको ये वाला कॉर्नर कैसा लगा मुझे बताइएगा। और मैं हनी का आज ये जो टेट्रा पैक है वो लेके आई हूँ, बहुत ही अच्छा है वो हनी, हम ऐसे ही डाल सकते हैं जूस वगैरह में, तो इसलिए मैंने हनी लिया है। और मॉर्निंग में मैं पी रही हूँ अभी, थोड़ा पेट वगैरह कम करेंगे करके गरम गरम पानी में हनी यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैं दो पैक लेके आई हूँ हनी वगैरह। तो हनी का मुझे बॉक्स बहुत ही पसंद आया, अच्छा है, easy to convenience to use है ना। तो इसका देखिए ये वाला भी कंटेनर मैं लेके ली हूँ नया वाला, तो आपको फिफ्टीन के जी का पड़ेगा ये, फिफ्टीन के जी तक रहेगा ये, इसका कैपेसिटी है। आपको अच्छे से आपका जो स्पेस ना, स्पेस पे अच्छे से हो जाता है। तो बड़े बड़े देखिए मैं जो बैक साइड में दिख रहे हैं ना वो वाले थे मेरे पास सिल्वर वाला, तो बड़ा वाला सिल्वर से जो मैं सब कुछ अभी इसमें रख रही हूँ। बड़ा वाला सिल्वर रखूँगी तो थोड़ा उधर स्पेस ना थोड़ा कम हो जाता है, इसलिए मैं अभी यहाँ पे रख रही हूँ। इस पे ना इजी टू यूज़ भी है, अच्छा भी है और स्पेस भी बहुत ही कम लेता है, तो इसीलिए मैंने ये वाला लिया है।
और जो भी मैंने राशन जब कुछ ग्लास सब ग्लास वगैरह में सब कुछ डाल दिया है, उसके बाद जो भी बचता है और राइस वगैरह, इडली राइस वगैरह, ऐसा कुछ भी और गुड़ हो गया तो सब कुछ भी मैं इसमें रख रही थी। जो एक्स्ट्रा शुगर वगैरह रहता है और इमली वगैरह रहता है, सब कुछ भी मैं कंटेनर में रखती हूँ गाइस। ऐसे कुछ मैं ऑर्गेनाइज़ करके रखती हूँ ऐसा। तो अच्छे से इसको भी मैं जैसे जैसे मंथली मंथली हम लाते हैं, जब भी से मैं अच्छे से इसको कैबिनेट को अच्छे से धो के अच्छे से स्वाइप करके उसके ऊपर पेपर डाल के मैं रखती हूँ गाइस। उसके में देखिए इसमें मैंने ये वाले बास्केट में मैंने बच्चों का जो भी था खाने वगैरह का वो वाला रखा है उसमें मैंने, तो ईज़िली बच्चों को मिल जाता है ओपन करते ही करके मैंने सामने ही रखा है इसको। उसके बाद जो भी हमारा और मैं बहुत ही लिमिट से लाती हूँ, एक ही दो तीन केक हो गया और बहुत ही कम लाती हूँ, चौकोस के एक पैकेट लाती हूँ बस उतना ही। और मैरीगोल्ड का बिस्किट लाती हूँ, ज़्यादा ज़्यादा क्रीम बिस्किट और ज़्यादा पैक का सामान मैं नहीं लाती हूँ, बिल्कुल भी नहीं लाती हूँ। और डार्क फैंटेसी कभी कभी एक बिस्किट ला के दे देती हूँ बस, क्योंकि मैं हेल्दी फ़ूड ही खाना खिलाना पसंद करती हूँ। और ड्राई फ्रूट्स वगैरह सामने ही रख देती हूँ तो बच्चे उठा के खा लेते हैं ईजिली। और उसके बाद ये वाले बॉक्स में मैं यूज़ कर रही हूँ हमारा जो भी पेस्ट वगैरह और साबुन वगैरह रहता है वही मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। तो इसमें डाल के साइड पे रख देने पे इजीली हमको मिल जाएगा। इस तरह से मैं कुछ ऑर्गेनाइज़ करके रखती हूँ गाइस। तो आपको मेरा ये ऑर्गेनाइज़ का सिस्टम कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। उसके बाद देखिए ये बड़ा वाला कंटेनर मेरे को मैंने यहाँ रखा है, इसमें तो जो भी बचा था सामान वो रखा है और एक में मुझे आटा डालना है, तो आटे को अभी खोलना है और ये वाले कंटेनर को मुझे अच्छे से धो के सुखा के मुझे डालना है, इसलिए मैंने अभी नहीं डाल रही हूँ, अभी आपको मैं दिखा रही हूँ। देखिए इतने से स्पेस में भी ये जो कंटेनर है ईजीली चले जाते हैं, इसलिए मैंने लिया है। और यहाँ पे ना जो लॉन्ड्री वगैरह पे यूज़ होता है, जैसे हैंड वॉश हो गया, साबुन वॉश हो गया, ऐसे मैं यूज़ रख देती हूँ उसमें। और आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा guys. Thank you for watching guys, love you all.